हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपको ये टू रो का डिज़ाइन बनाना सिखाऊंगी, के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकती है अपने प्रोजेक्ट में। और ये इसकी बैक साइड है, ये इसकी फ्रंट साइड। आप अपना जो आपको बॉर्डर बनाना है वो अपना बॉर्डर बना के, और इसमें जैसे हम अपना बॉर्डर बनाते हैं और बॉर्डर के बाद जैसे फंदे बढ़ाते हैं, फंदे बढ़ाने के बाद इसमें एक सिलाई आप नहीं है, इसमें दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे बना के अपने रो कंप्लीट कर लेना। दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे। डिजाइन की सेट, ये सॉरी डिजाइन की फर्स्ट सिलाई, ये डिज़ाइन की फर्स्ट रो जो है वो दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे बना के अपने रो कंप्लीट कर लेना। उसके बाद ये डिज़ाइन की सेकंड सिलाई से मैं आपको बताती हूँ। तो ये हमारी डिज़ाइन की सेकंड सिलाई, ये हमारी ए स्टिच, और जो ये हमारे सीधे फंदे हैं, देखो जो हमने फंदे सीधे बनाए थे इसको बना के ऐसे फिर अपने इसमें ऐसे उतार लेना, ठीक है। और फिर यहीं से ही देखो अपने वापस इस सिलाई में दोनों फंदे चढ़ा के फिर यहीं से इन दोनों के बीच से हमें एक फंदा बनाना है ऐसे, और इसको ये जो दो फंदे हैं इनको वापस से अपनी सिलाई पे चढ़ा लेना, ओके। और अभी धागा आगे करके हमने जो फंदे उल्टे बुने थे, ये देखो ये दो फंदे उल्टे हैं ना, इन दोनों फंदों को हमें उल्टा ही बनाना है। अब धागा पीछे करके दो फंदे सीधे, जो हमने सीधे फंदे बनाए थे उनको सीधे ही बनाना है। अभी फिर इन दोनों फंदों को हम आगे की तरफ, सॉरी अपने दूसरे सिलाई में चढ़ा लेंगे ऐसे। अब फिर इन दोनों फंदों के बीच में बुनने के बाद चढ़ाने हैं ये फंदे हमें, बुनने के बाद दूसरे सिलाई में चढ़ा के जो हमने बुने थे उन फंदों के बीच से हम देखो ये ऐसे एक सिलाई ऐसे निकालेंगे, अपने एक लूप निकालेंगे ऐसे फंदा बना के, फिर दोबारा से ये सिलाई पे चढ़ा लेंगे और धागा आगे करके जो फंदे उल्टे हैं उन फंदों को हमें उल्टा ही बुनना है। जो ये डिज़ाइन है ये टू फंदों की मल्टीप्लाई में बनेगा ऐसे। तो इसी तरह मैं ये पूरी रो आपको कंप्लीट करके दिखाती हूँ।
एक बात और फ्रेंड, जो हम ये फंदे जैसे हमने ये पीछे किया धागा, ये दो फंदे हम बनाते हैं और इन फंदों को दोबारा से अपने सिलाई पे जैसे हम चढ़ाते हैं और एक लूप ये इसके बीच से निकालते हैं ना, ये वाला लूप, तो इस लूप में हमारा एक फंदा बढ़ जाएगा। तो इस बात का ध्यान रखना है। तो ये फंदा हमारा बढ़ गया जो हमारे नेक्स्ट सिलाई में कम हो जाएगा। ये देखो, तो ये हमारी स्टिच। अभी हमारे डिज़ाइन की सेकंड सिलाई, ये अपनी स्टिच, और जो हमारे फंदे उल्टे की तरफ जैसे दिख रहे हैं वैसे ही हमें बनाने हैं ये डिज़ाइन की सेकंड सिलाई। ये उल्टे जो हम एक फंदा अकेले बनेंगे, जो हमारा फंदा बड़ा हुआ था उस फंदे को हम ऐस इस उल्टे वाले फंदे के साथ ही बुनेंगे। फिर ये हमारे फंदे सीधे दो फंदे, फिर धागा आगे करके एक फंदा तो एक बनेगा और जो सेकंड हमारा जो सेकंड फंदा दूसरा फंदा बुनेगा उसमें हम ये बड़े हुए फंदे को घटा देंगे इस तरह। और ये दो फंदे सीधे, ये मैं रो आपको कंप्लीट करके दिखाती हूँ। ये देखना फ्रेंड्स, मैंने अपनी रो कंप्लीट कर ली है। आगे इसी तरह हमें ये टू रो बनानी है, बस थोड़ा सा चेंजिंग इसमें ही है। ये एक सिलाई सीधी बनानी है, उसके बाद सेकंड सिलाई जो हम बनाएंगे ये हमारे दो फंदे सीधे दो फंदे उल्टे ही बनाने हैं। उसके बाद ये टू रो ऊपर बनानी है। टू रो कंटिन्यू बनाने से हमारा ये डिज़ाइन सुंदर सा और प्यारा सा डिज़ाइन बनके तैयार होगा। आशा करती हूँ आपको ये डिज़ाइन समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.